Hello guys this is Shahviz Khan and you are watching Fluffy Cats. Guys हमारे जो मैक्स है उसको आज मैंने नोटिस किया मॉर्निंग में कि उसे यूरिनरी प्रॉब्लम हो रही थी। वो बार बार फ्रीक्वेंटली लिटर बॉक्स में जा रहा था और बहुत स्मॉल अमाउंट का यूरिन पास कर रहा था, जैसे कि आप देख सकते हैं।
जैसे कि आप क्लम्पिंग देख सकते हैं लिटर बॉक्स में, ये देखिए बहुत ज़्यादा स्मॉल अमाउंट में यूरिन कर रहा है।
तो गाइस क्लम्पिंग भी बहुत छोटी आ रही थी एंड उसका जो यूरिन का कलर था थोड़ा रेडिश टाइप का था। तो गाइस इसके लिए हमें अगर आपकी बिल्ली को भी सेम यही प्रॉब्लम हो रही हो तो आपको क्या करना चाहिए? गाइस मैंने क्या किया, इमीडिएटली मैंने जो पहले कैट फूड दे रहा था, मैं मियाओ का कैट फूड इन्हें दे रहा था, ड्राई फूड। तो गाइस मैंने वो स्टॉप कर दिया एंड मैक्स के लिए मैं लेकर आया ये वाला फूड। एंड पीछे आप देख सकते हैं फ्रेम में वो मैक्स ही है और मैक्स को मैं ये फूड खिला रहा हूँ। यूरिनरी कैट फूड है गाइस, किसी भी ब्रांड का, अच्छे ब्रांड का आप परचेज़ कर सकते हैं, आपको ईजिली मार्केट में मिल जाएगा। एंड गाइस प्रीफर करें Royal Canin, N N T and Hill Science का ही परचेज़ करें और कोई चीप ब्रांड पे ना जाए। तो गाइस यूरिनरी कैट फूड बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपकी कैट के यूरिन इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए, जब तक क्योंकि आप कैट फूड नहीं बदलेंगे, कितनी मेडिसिन दे दीजिए उसका असर ईजिली नहीं होगा। कैट फूड आप चेंज करते हैं। साथ में गाइस आपको यूरीपैट मेडिसिन देनी है अपनी कैट को ट्वाइस ए डे। गाइस अगर आपकी बिल्ली फाइव के जी की है तो आपको उसे हाफ टी स्पून देना है सुबह और शाम। तो गाइस इससे रिजल्ट और भी अच्छा आएगा और आपकी बिल्ली विद इन अ वीक बिल्कुल प्रॉपर ठीक हो जाएगी, उसकी यूरिन प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। वैसे आपको जो असर है वो दो से तीन दिन में ही असर दिख जाएगा कि उसका बहुत अच्छा इफेक्ट रहता है गाइस, बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। दो चीज़ का कॉम्बिनेशन, एक तो ये urinary cat food and Uripet, and साथ में आपको थर्ड थिंग जो करनी है गाइस, आपको अपने कैट के लिए बहुत सारा फ्रेश वाटर हर जगह रखना है जिससे वो पानी पिए एंड उससे यूरिन की उसकी प्रॉब्लम और ज़्यादा हेल्प करेगी ठीक होने के लिए। सो गाइस ये जो यूरीपैट है, जो यूरीपैट की मेडिसिन है वो अराउंड 140 के करीब आती है। बाकी मैं मेंशन कर दूंगा कितने की थी एमआरपी। एंड गाइस ये जो रॉयल कैनिन का यूरिनरी फूड है ये मुझे चार सौ रुपये का पड़ा, फोर फिफ्टी इसकी एम आर पी है। ये चार सौ ग्राम का पैकेट है गाइस, बहुत अच्छा रहता है। आप भी इसे परचेज़ कीजिए, इंशाल्लाह आपकी बिल्ली भी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी, उसे प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड गाइस अगर आप चाहते हैं तो इसे आप रेगुलर भी दे सकते हैं अपने कैट को, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो रेगुलर भी आप इसे दे सकते हैं, उसे कभी भी ज़िंदगी में प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आप रेगुलर ये फूड देते हैं तो।
ये है हमारा मैक्स, इसे यूरिनरी प्रॉब्लम हो रही है गाइस, तो हम इसे क्या करेंगे, इसे रॉयल कैनिन का फूड देंगे यूरिनरी वाला। गाइस आप कोई और फूड भी ले सकते हैं जो यूरिनरी वाला हो कैट के लिए, जिससे यूरिन प्रॉब्लम ठीक हो जाए।
और इंशाअल्लाह बहुत जल्द से जल्द ये ठीक हो जाएगा गाइस।
जैसे कि गाइस आप देख सकते हैं हमारा मैक्स सबसे ज़्यादा चूज़ी है हमारे सात बिल्लों में से, लेकिन फिर भी ये बहुत इजीली इस फूड को खा रहा है और इसे पसंद भी आ रहा है। गाइस ये पेट फूड बहुत बहुत ज़्यादा जो यूरिनरी फूड है बहुत ज़्यादा अच्छा काम करता है एंड बिल्लियों में से ज़्यादातर जो मेल कैट होते हैं उन्हें ही ये प्रॉब्लम होती है और उनमें से बहुत जल्दी सही हो जाती है। गाइस अगर आप चाहें तो लॉन्ग टर्म के लिए भी ये फूड दे सकते हैं, रेगुलर भी ये फूड दे सकते हैं। तो guys thank you so much. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। Thank you.